च्छत्रपती वीर सिवाजी महराज की महराज के राजपाल स्रिमार रमेश जी मुखमिंत्री एकनाज जी केंद्रिय मंत्रि मंडल के मेरे सहयोगी राजनासी जी नारायन राने जी उपमुखमिंत्री देवेंदर फड़नवीज जी हजित पवार जी सीडियेश जनरल निल चवान जी नवसेना प्रमूख एडमिरल आर हरी कुमार नवसेना के सभी साथी और सभी मेरे परिवार जन आज चार दिसंबर का ये एतिहासिक दिन हमें आशिरवाद देता है सिंधु दुर्ग का एतिहासिक किला मालवन तारकरली का ये खुबसुरत के नारा चारो और फैला छत्रपती वीर सिवाजे महराज का प्रताफ राजकोर्ट फोर्ट पर उनकी विशाल प्रतिमा का अनावर और आपकी ये हुंकार हर भारत वाजी को जोज से भर रही है आपके लिए ही कहा गया है चलो चलो नई मिसाल हो बड़ो नया कमाल हो जुको नहीं रुको नहीं बढ़े चलो बढ़े चलो मैं ना उसे ना परिवार के सभी सदस्यों को नेवी डे पर विशेश रुप से बढ़ाई देता हूँ आज के दिन हम उन सुर्विरों को भी प्रणाम करते हैं जिनोंने मात्र भूमी के लिए अपना सर्वोच बलिदान दिया है साथियों आज शिन्दू दुर्ग की इस वीर भूमी से देश वास्यों को नव से ना दिवस के बथाई देना वाकई अपने आप में बहुत बड़े गवरव की घठना है शिन्दू दुर्ग के अईतिहासिक किले को देखकर हर भारतिय गर्व से भर जाता है चर्थप्रद्री वीर सिवाजी महाराज जानते थे कि किसी भी देश के लिए समुद्री सामर्त कितना जरूरी होता है उनका उद्गोस्था जलमेव यश्य बलमेव यतश्य यानि जो समुद्र पर नियंत्रण रखता है बहुत सर्वसक्ति मान है उन्होंने एक सक्ति शाली नवसेना बनाई की कानो जी आंग्रे हो माय जी नाइक भाट कर हो हिरो जी इंदाल कर हो ऐसे अनेक योद्धा आज भी हमारे लिए बहुत बड़ी प्रेरणा है मैं आज नवसेना दिवस पर देश के ऐसे पराक्रमी योद्धाओं को भी नवन करता हूं साथियों चत्रपती वीर सिवाजी महाराच चे प्रेना लेते हुए आज भारत गुलामी की मानसिक्ता को पीछे चोड़ कर आगे बढ़ रहा है मुझे खुशी है कि हमारे नेवल अफिसर्स जो अपलेट्स पहनते हैं अब उसमें चत्रपती वीर सिवाजी महाराच की विरासत की जलग भी देखने को मिलने वाली है नए एपलेट्स भी अब उनकी नव सेना के प्रतिक्षिन की तरही होंगे यह मेरा सवभाग्य है कि नव सेना के द्वज को मुझे पिछले वर्ष चत्रपती शिवाजी महाराच की विरासत से जोडने का अउसर मिला था अब एपलेट्स में भी चत्रपती वील शिवाजी महाराच का प्रतिविम हम सब को नजर आएगा अपनी विरासत पर गर्व की भावना के साथ मुझे एक और गोश्रा करते हुए आज गवरव हो रहा है भारतिय नवसेना अब अपने रैंक्स का नामकरण भारतिय परमप्राओं के अनुरूप करने जा रही है हम ससस्त्र बलो में अपनी नारी शक्ति की संख्या बढ़ाने पर भी जोड़ दे रहे हैं मैं नवसेना को बढ़ाए दूगा कि आपने नेवल शिप में बेश की पहली महला कमार्णिक अपसर की तैनाती की है साथियों आज का भारत अपने लिए बड़े लक्ष अप्ताय कर रहा है और उसे पाने के लिए अपनी पूरी शक्ति लगा रहा है भारत के पास इन लक्षों को पूरा करने के लिए एक बड़ी ताकत है ये ताकत एक सो चालीस करोड भारतियों के विश्वास की है ये ताकत दुनिया के सबसे बड़े लोक्तंत्र की मजबूती की है कल आपने देश के चार राज्यों में इसी ताकत की जलग देखी देश ने देखा जब लोगों के संकल्प जुडते हैं जब लोगों की भावनाय जुड़ती है जब लोगों की आकांच्छ जुड़ती है तो कितने सकारात्मक परणाम सामने आते हैं अलग-अलग राज्यों की प्रात्विक्ता अलग है उनकी आवश्यक्ता अलग है लेकिन सभी राज्जों के लोग राष्ट प्रथम की भावना से उत्प्रोत है देश है तो हम है देश आगे बढ़ेगा तो हम आगे बढ़ेंगे यही भावना आज हर नागरी के मन में है आज देश इतिहाँ से प्रेणा लेकर उजवल भविश्य के रोड मेप तैयार करने में जुट गया है लोगों ने नकारात्मक्ता की राजनीत्य को हरा कर हर छेत्र में आगे निकलने का प्रण किया है यही प्रण हमें विख्सिद भारत की और ले जाएगा यही प्रण देश का वो गौरव लोटाएगा जिसका यह देश हमें सांसे हकदार है साथियों भारत का इतिहाँस सिर्फ एक हजार साल की गुलामी का इतिहाँद नहीं है सिर्फ हार और निराचा का इतिहाँद नहीं है भारत का इतिहाँस विजय का इतिहाँस है भारत का इतिहाँस शोर्य का इतिहाँस है भारत का इतिहाँस ग्यान और विज्यान का इतिहाँस है भारत का इतिहास कला और स्रजन कोशल का इतिहास है भारत का इतिहास हमारे सामुद्री सामर्थ का इतिहास है सेंकड़ों वर्ष पहले जब ऐसी टेक्नोलोजी नहीं थी जब ऐसे समसादन नहीं थे तब उस जमाने में समंदर को चीर कर हमने सिंदू दुर्ग जैसे कितने ही कीले बनवाए भारत का सामुद्रिक सामर्त हजारों साल पूराना है गुजरात के लोथल में मिला सिंदू गाटी सब्यता का पौर्ट आज हमारी बहुत बड़ी विरासत है एक समय में सूरत के बंदरगा पर असी से जादा देशों के जहाज लंगर डाल कर रहा करते थे चोल सामराज्य ने भारत के इसी सामरत के बलबुते दक्षिन पुर्वे एशिया के कितने ही देशों तक अपना व्यापार फैलाया और इसलिए जब विदेशी ताकतों ने भारत पर हमला किया तो सबसे पहले हमारी इस सक्ति को निशाना बनाया गया जो भारत नाव और जहाज बना लेके मशूर था उसकी ये कला ये कौशल सब कुछ ठप कर दिर गया गया और अब और जब समर्य समंदर पर अपना नियत्र खोया हमने अपनी सामरी का अर्थिक ताकत भी खो दी इसलिए आज जब भारत विक्सित होने के लक्ष पर चल रहा है तो हमें अपने इस खोये हुए गवरव को फिर से पाकर के ही रहना है इसलिए ही आज हमारी सरकार भी इससे जुड़े हर खेत्र पर फोकस करते हुए काम कर रही है आज भारत ब्लू एकोनामी को अबुद्पुर्व प्रोच्शान दे रहा है आज भारत सांगर माला के तहट पोर्ट लेट डवलप्मेंट में जुटा है आज भारत मेरिटाइम वीजन के तहट अपने सांगरों के पूरे सामरत का इस्तमाल करने के और तेज गती से बढ़ रहा है मर्चेंट सिपिंग को बढ़ावा देने के लिए भी सरकार ने नियम बनाए है सरकार के प्रयासों से बीते नव वर्षों में भारत में स्रीफेरर्स की संख्या में 140 प्रतिशत से ज़्यादा बड़ोत्री हुई है मेरे साथियों ये भारत के इत्यास का वो कालखंड है जो सिर्फ पांच-दस साल का नहीं बलकी आने वाली सदियों का भविश लिखने वाला है दस वर्ष से भी कम के कालखंड में भारत दुनिया में दसवे नंबर के आर्थिक ताकत से बढ़कर पांच में नंबर पर पहुँच गया है और अब बहुत तेजी से तीसरे नंबर के आर्थिक महाशक्ति बनने की तरफ आज भारत अग्रसर है आज देश विश्वास और आत्म विश्वास से भरा हुआ है आज दुनिया को भारत में विश्व मित्र का उदय होता दिख रहा है आज स्पेस हो या फिर समंदर हर जगह दुनिया को भारत का सामर्त दिख रहा है आज पूरी दुनिया भारत मिडल इस यूरोप एकनोमिक कोरिडोर की चर्चा कर रही है जिस 25 रूट को अतीत में हमने खो दिया था वो अब फिर से भारत की सम्रुद्धी का ससकता आधार बनने जा रहा है आज मेडिन इंडिया की चर्चा पूरी दुनिया में हो रही है तेजस विमान हो या किसान ड्रोन यूपी आई सिस्टिम हो या फिर कंद्रयान तीन हर जगह हर सेक्टर में मेडिन इंडिया की धुम है आज हमारी सेनाओं की अध्रीक तर्च जरुरते मेडिन इंडिया अस्त्र सस्त्र से ही पूरी की जा रही है देश में पहली बार ट्रांस्पोर्ट एरक्राप का निर्माण शुरू हो रहा है पिछले साल ही मैंने कोची में स्वदेशी एरक्राप केरियर आइनेस विक्रांद को नवसना में कमिशन किया था आइनेस विक्रांद मेकिन इंडिया आत्मंदिर भर भारत का एक ससक्त उदाहारण है आज भारत दुनिया के कुछ ग्विने चुने देशों में हैं जिसके पास ऐसा सामर्त है साथियों बीते वर्षों में हमने पहले की सरकारों की एक और पुरानी सोच को बदला है पहले की सरकारे हमारे सिवावर्ती और समुद्र किनारे बसे गावों को इलाकों को अन्तिम गाव मांती थी हमारे रक्षा मंत्री जी ने अभी उसका उलेग भी किया इस सोच के कारण हमारे तटिय छेत्रवी विकास से मंचीत रहे यहां मूल सुविदाओं का भावरा आज समंदर किनारे बसे हर परिवार के जीवन को बैतर बनाना केंद्र सरकार की प्राथ्मिक्ता है यह हमारी सरकार है जिसने 2019 में पहली बार फिसरी सेक्टर के लिए अलग मंत्रा नहीं बनाया हमने फिसरी सेक्टर में लगबग 40,000 करोड का निवेश किया है इस वज़े से 2014 के बाद से भारत में मचली उत्पादन 80% से ज़्यादा बढ़ा है भारत से मचली का एक्सपोर्ट भी 110% से ज़्यादा बढ़ा है अपने मच्वारों की मदद करने के लिए सरकार हर संभव कोशिश कर रही है हमारी सरकार ने मच्वारों के लिए बीमा कवर 12 लाग से बढ़ा कर 500 लाग किया है देश में पहली बार मच्वारों को किसान क्रेडिट कार्ड का भी लाम मिला है सरकार फिसरी सेक्टर में वेल्यू चेंड डेवलप्मेंट पर भी काफी जोड दे रही है आज सागर माला योजना से पूरे समुद्र किनारे में आदुनिक कनेक्टिविटी पर बल दिया जा रहा है इस पर लाखों करोड रुपिये खर्च किये जा रहे है ताकि समुद्री किनारों में नए उद्योग लगे नए बिजनेस आए मचली हो दूसरा सीफूड हो इसकी पूरी दुनिया में बहुत अधिक डिमांड है इसलिए हम सीफूड प्रसेसिंग से जुड़ी इंडिस्टी पर बल दे रहे हैं ताकि मचवारों की आए बढ़ाई जाएं मचवारे गहरे समंदर में मचली पकड़ सके इसके लिए वो नावों के आधुनिकरन के लिए भी उनको मदद दी जा रही है साथियों कौकन का ये खेत्र तो अध्भूत संभावनाओं का खेत्र है हमारी सरकार इस खेत्र के विकास के लिए पूरी प्रतिबद्दता के साथ काम कर रही है सिंदु दूर्ग, रत्नागिरी, अलिबाग, परभनी और धाराशिव में मेडिकल कॉलेज खुले है चीपी हवाई एड़ा शुरू हो चुका है, दिल्ली मुंबई इंडिस्टिल कॉलिडोर मानगाओं तक जुड़ने वाला है यहां के काजू किसानों के लिए भी विशेश योजराय बनाई जा रही है समुद्री तक पर बसे रिहाईशों के खेत्रों को बचाना हमारी प्राफ्पित्ता है इसके लिए मैंगरूस का दायरा बढ़ाने पर बल दिया जा रहा है केंदर सरकार ने इसके लिए विशेश मिश्री योजरा बनाई है इसमें मालवन, अच्रा, रत्नागिरी, देवगट, विजयदूर, सहीद, मारस्त्र की अनेक साइट्स को मैंगरूम मनेजमेंट के लिए चुना गया है साथियों विरासत भी और विकास भी यही विक्सिद भारत का हमारा रास्ता है इसलिए आज यहाँ इस छेत्र में भी अपनी गवरव साली विरासत के सवरक्षन का प्रयास हो रहा है चत्रपति वीर सिवाजी महाराज के कालखन में जो दुर्ग, जो किले बने हैं उनको सवरक्षित रखने के लिए केंद्रवर राज्यसरकार संकल पिता है कोकन सहीत पुरे महाराज़्ट में इन धरोहरों के सवरक्षन पर सैंकलों करोड रुपे खर्च किये जा रहे हैं हमारा प्रयास है कि पुरे देश से लोग अपनी इस गवरव साली विरासतों देखने आए इसे ही शेत्र में टूरिजम भी बढ़ेगा रोजगार स्वरोजगार के नए आउसर भी बनेगे साथियों यहां से हमें अब विक्सित भारत की आत्रा और तेज़ करनी है ऐसा विक्सित भारत जिसमें हमारा देश सुरक्षित समृद्ध और सक्तिसाली हो शके और साथियों आमतोर पर आर्मी डे, एर्फोस डे, नेवी डे यह दिल्ली में मनाए जाते रहे हैं और दिल्ली में जो आसपास के लोग हैं वो उसका हिस्सा बनते थे और ज्यादा तर इसके जो चीफ होते थे उनके घर के लोन में ही यह कारकम होते थे मैंने उस परंपरा को बढ़ला है और मेरी कोशिज है कि चाहे आर्मी डे हो, नेवी डे हो, यह एर्फोस डे हो देश के अलग-अलग भाहिस्सा में हो और उसी योजना के तहर इस बार का नेवी डे इस पवित्र भूमी पर हो रहा है जहां पर नेवी का जन्म हुआ था और मुझे थोड़ी समय पहले बता रहे थे कुछ लोग कि बोले पिछली सब्ताह से हज्जारों की तादार में लोग आ रहे हैं इस हल्चल के कारण मुझे पक्का भी स्वास है कि अब देश के लोगों का इस भूमी की प्रति आकर्शन बढ़ेगा सिंद्धु दूर्ग के प्रति एक तिर्थ का भाव पादा होगा चत्रपति सिवाजी महराज ने युद्ध के खेत्र में कितना बड़ा योगदान दिया था जिस नेवी के लिए हम गर्व करते हैं उसकी मूल धारा चत्रपति सिवाजी महराज से शुरू होती है इसका गर्वाज देश्वासी करेंगे और इसलिए मैं नेवी के मेरे साथियों को हमारे रक्षामंत्री जी को मरदय से बढ़ाई देता हूं कोड़ों ने इस कारकम के लिए इस प्रकार के स्थान को चूना है मैं जानता हूं ये सारी ववबस्ताय करना कठीन है लेकिन इस खेत्र को भी लाब होता है बहुत बड़ी तादाद में जन सामाने में इससे जुड़ता है और विदेश के भी बहुत महमान यहाँ आज मौजूद है उनके लिए भी बहुत सी बातें नहीं होगी कि नेवी का कंसेप शत्रप्रजी सिवाजी महारत ने इतनी शताब्दियों पहले शुरू किया था मैं पक्का मानता हूँ जैसे आज G20 में दुनिया का ध्यान इस बात पर गया कि भारत सिर्फ विश्व की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी है इतना ही नहीं भारत मदवरब डेमोक्रेसी है उसी प्रकार से भारत है जितने नेवी की इस कंसेप को जन्म दिया सामर्थ दिया और आज विश्व ने उसको स्विकार किया है और इसलिए आज का ये अवसर विश्व फटल पर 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 एक नई सोच के लिए निर्मान का कारण मनने वाला है मैं फिर एक बार आज नेवी डेपे देश के सभी जवाणों को उनके परिवार जनों को और देश वासियों को बहुत बहुत शुक्त पामणाई देता हूं बहुत बहुत बधाई देता हूँ मेरे साथ पूरी शक्ति से एक बार बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद